नमस्कार एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel. This is Vinomta. आज के वीडियो में मैं आपके साथ बहुत सारे designer unique kurta sets share करने वाली हूँ, जिसमें कुछ सेट अनारकली कुर्ती होने वाली है, कुछ कुर्ता palazo set होने वाले हैं, जो बहुत ही डिज़ाइनर होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा Affordable भी हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ये जो आप कुर्ती देख पा रहे होंगे, ये बहुत ही खूबसूरत अनारकली कुर्ती है, जिसका जो कलर है ना वो सबसे पहले बहुत ज़्यादा खूबसूरत कलर है। इसका कलर वाइट नहीं है, off white plus creamish mix है, जैसा हमें आइवरी टच मिलता है ना, ये बिल्कुल वैसी कुर्ती। और इसका जो काम है ना ये जस्ट कमेंडेबल है, बहुत ही खूबसूरत ये कुर्ती है। ये ये वाली जो कुर्ती है ये मैंने एक फंक्शन में मैंने पहन लिया है, तो so please ignore that foundation marks on that neck line. तो वहाँ पे वो मेरा थोड़ा सा पाउडर वाला एरिया लग गया था, क्योंकि ये इतनी खूबसूरत कुर्ती है ना, मैं इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं सोच रही हूँ कि मैं क्या बोलूँ। तो सबसे पहले जो है ना ये chikankari कुर्ती है, जैसे लखनवी chikankari होता है ना, ये हैंड वर्क तो नहीं है, मशीन वर्क है, पर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। इसमें मैंने मीडियम साइज़ और ऑर्डर किया था, लेकिन ये मुझे थोड़ा सा लार्ज आई थी, तो अगर आप इसे अपने ट्रू साइज़ से थोड़ा सा कम बाय करना। मैंने ऑफ वाइट कलर की ये पूरी ही कुर्ती में हमें chikankari की कुर्ती है, जिसमें सीक्वेंस का जो काम है ना ये बहुत ही खूबसूरत लगता है ये इसमें पहनने में। इसमें वैसा सीक्वेंस का काम नहीं है, इसमें वाइट कलर के ही सीक्वेंस का काम किया गया है, जिसको बहुत ज़्यादा ब्लिंगी इफेक्ट देता है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाता है इसको। ये जो है ना ये गाउन कम कुर्ती है, तो इसको एज आ आप कुर्ती भी वेयर कर सकते हो या फिर इसको आप एज अ वन पीस भी वेयर कर सकते हो। इस, इस कुर्ती का काम बहुत खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है इसका काम। मैं आपको पूरी कुर्ती का काम दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। इसमें पूरे में पूरी कुर्ती में हमें chikankari का Design बना के दिया गया है, और जो मटेरियल है ना इसका वो प्योर कॉटन मटेरियल है। पूरी जो मटेरियल इसमें प्योर कॉटन का मटेरियल है, उसमें हमें embroidery करके दी गई, इसमें सीक्वेंस बना के अटैच करके दिए गए हैं, सीक्वेंस को अच्छे से सिल के दिया गया है, इसमें प्रॉपरली ये स्टिच्ड है। और पीछे हमें एडजस्ट करने के लिए ड्रॉ स्ट्रिंग बना के दी गई है। palazo इसमें नहीं मिलता और ना ही दुपट्टा, ये खाली कुर्ती मुझे रिसीव हुई थी। और जब मैं इसे ऑर्डर कर रही थी, ये मेरा मीशो से फ़र्स्ट परचेज़ था, तो जब मैं इसे ऑर्डर कर रही थी ना तो ये मुझे बहुत डाउट था कि शायद मेरे नाइन हंड्रेड रुपीज़ डूब जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। इतना खूबसूरत मटेरियल मुझे कलियों वाली ये जो chikankari कुर्ती है ये मुझे रिसीव हुई है, और कलियों वाला इतना खूबसूरत काम आपको मार्केट में नाइन हंड्रेड में रुपीज़ में कहीं नहीं मिलेगा। और पूरी ही कुर्ती में हमें बॉर्डर लाइन पे भी ना embroidery करके दी गई है, जिसकी जिसमें अलग से embroidery अलग Design में बना के दी गई है, फ्लावर्स बना के दिए गए हैं, ज्योमेट्रिक प्रिंट बना, जियोमेट्रिक प्रिंट नहीं है, ज्योमेट्रिक embroidery ही करके दी गई है फ्रंट एंड बैक में। इसमें इनर लाइनिंग हमें मिलती नहीं है और इनर लाइनिंग की आपको ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन बस्ट एरिया में अगर आपको थोड़ा सा आप अनकंफर्टेबल हो तो आप कोई भी अपना पुराना कैमिजोल पहन सकते हो जो आपके पास वाइट कलर के होते ही हैं। इसे मैंने एक रेड कलर के बनारसी दुपट्टे के साथ पेयरअप किया है और वाइट palazo के साथ। तो ट्राई ऑन पार्ट में आपको क्लियर हो पा रहा होगा ये कितना खूबसूरत लगता है पहनने के बाद। इस कुर्ती में बहुत ही रिच काम किया गया है। मैं आपको बैक कैमरे से एक बार दिखाने की कोशिश करती हूँ कि कितना फ़ाइन इसमें embroidery का काम किया गया है। पूरी ही कुर्ती में हमें भर भर के embroidery दी गई है, कहीं से भी इसमें धागे नहीं निकल रहे। सीक्वेंस का फॉल आउट बिल्कुल नहीं हो रहा है क्योंकि ये सीक्वेंस स्टिच्ड सॉरी स्टिच्ड हैं, ग्लू से स्टिक नहीं किए गए हैं। और इसमें ये जो embroidery के पास हमें काम मिलता है ना, ये बहुत ही खूबसूरत है। तो ये जो गाउन है इसे आप डे फंक्शंस में पहन सकते हो, नाइट फंक्शंस में पहन सकते हो, किसी की इंगेजमेंट पार्टी में पहन सकते हो। समर्स आने वाले हैं और वैसे भी अभी भी बहुत ज़्यादा हमें ह्यूमिडिटी होती है, तो ये जो इसका जो Fabric है ना बहुत कंफर्टेबल है। It feels good to skin, बहुत ही स्किन फ्रेंडली Fabric है इसका। प्योर प्योर कॉटन मटेरियल है, तो मार्केट में आपको ऐसा रिच चिकनकारी का काम नहीं मिलता मिलेगा और इस प्राइस पॉइंट में तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। चिकनकारी की मैं die hard फ़ैन हूँ, मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं चिकनकारी के कपड़े। वो जो रॉयल्टी ऐड करते हैं ना आपकी पर्सनैलिटी में, जो चार्म ऐड करते हैं, बहुत क्लासी इफ़ेक्ट देते हैं चिकनकारी के कपड़े, तो मुझे बहुत पसंद है वो। इतना सटल्ड मटेरियल होने के साथ साथ वो बहुत ज़्यादा रिच मटेरियल भी होते हैं। और ये कलियों वाली ये कुर्ती है जिसमें हमें दस कली मिलती है। बहुत ज़्यादा ये फ्लोई फ्लोई मटेरियल तो है, लेकिन इसमें काम इतना हैवी किया गया है ना कि हैवीनेस की वजह से वो बहुत ज़्यादा इसमें फ्रिल्स नहीं आते, जो आपको वीडियो में विजिबल नहीं होता होगा, लेकिन ये रियल में बहुत खूबसूरत लगती है। और इसे मैंने बंधेज के दुपट्टे के साथ कैरी नहीं किया, हर कोई इसे सिर्फ बंधेज के दुपट्टे के साथ कैरी कर लेता है, इसलिए मैंने कुछ नया किया है, इसे बनारसी दुपट्टे के साथ पेयरअप किया और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो रेड कलर के साथ मैं इसे एक फंक्शन में अभी बैगनी कलर के बनारसी दुपट्टे के साथ कैरी करने वाली हूँ, तो ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा, तो आप इसे ले सकते हैं। दुपट्टे की लिंक आप चाहें तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, लेकिन ये जो दुपट्टा है ना, ये मैंने लोकल मार्केट से ले लिया था और ये जो कटिंग वाले कपड़े होते हैं ना, इसे मैंने कटवा लिया था ढाई मीटर के करीबन और इसमें सिर्फ लेस अटैच कर दी थी। तो ये बहुत ही ज़्यादा Affordable हो गया था मेरे लिए, क्योंकि जब मैं ऑनलाइन चेक करी थी तो आठ सौ नौ सौ के नीचे इस क्वालिटी के दुपट्टे नहीं मिल रहे थे मुझे। लेकिन अगर आप चाहो तो मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। फिर भी आप अगर Affordable सोचना सोचते हो या Affordable कुछ चाहते हो तो आप अपने लोकल मार्केट में विज़िट कर सकते हो, ऐसे कपड़े आपको आराम से मिल जाएंगे। और ये टेसल वाली लेस भी आपको अपने दुकान में लेस वाली जो शॉप्स होती है ना उसमें आसानी से मिल जाएगी। तो जब हमें वही चीज़ थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड की मिल रही है तो आठ आठ सौ रुपये हम क्यों खर्च करें। लेकिन फिर भी मैं दुपट्टे का लिंक दे दूँगी और इस कुर्ती का कोड भी आपको दे दूँगी। लेकिन ये जो कुर्ती है ना, ये मस्ट बाय है। फ्रंट एंड बैक दोनों तरफ से इसमें embroidery की गई है, जिसने मुझे बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया। अब बात करूँ मैं अपने अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की, तो जैसा मैंने बोला आपको कि मैं चिकनकारी के die hard फ़ैन हूँ और मुझे बहुत खूबसूरत लगती है कॉलेज में पहन के जाने में। अगर आप एज अ प्रोफेसर हो, आप आप ऑफिस गोइंग गर्ल हो, आप होम मेकर हो, आप कहीं भी अगर आप जा रहे हो तो आप इसे बिल्कुल पहन सकते हो और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है और कंफर्टेबल होने के साथ साथ बहुत क्लासी इफ़ेक्ट देता है। ये बहुत ही खूबसूरत स्काई ब्लू कलर का जो कुर्ता है ना, ये मुझे रिसीव हुआ है, जिसका जो मटेरियल है वो प्योर कॉटन है। मटेरियल बहुत ही सटल्ड मटेरियल है, जिसमें कलर से embroidery करके दी गई है और इसका जो लेस का काम है ना वो बिल्कुल भर के करके दिया गया है, बहुत ही खूबसूरत है। लेस अटैच्ड नहीं है इस पर्टिकुलर, क्योंकि वहाँ पे ये बार बार ये कलर स्टॉक आउट हो जा रहा था, तो मुझे पीच कलर चाहिए नहीं था और पिंक कलर नहीं चाहिए था। वाइट कलर मैंने ऑलरेडी परचेज़ कर लिया था, तो इस पर्टिकुलर कलर के लिए ना मैं, मैंने बहुत ज़्यादा वेट किया है और मैं बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। I am glad कि मैंने इसके लिए वेट कर लिया। तो मुझे इतने अच्छे कलर की और इतने आई कैची कलर जो होता है ना, ये बिल्कुल वे और बहुत ही ज़्यादा आपकी आंखों को चुभने वाला कलर नहीं है, ऐसा ये कलर मैंने पिक किया है। तो इसमें हमें पूरी ही कुर्ती में ना embroidery करके दी गई। स्काई ब्लू कलर का बेस है, इसमें वाइट कलर से embroidery करके छोटी छोटी ऐसे thred embroidery से कोई Design बना के दी गई है जो अच्छी लग रही है और पहनने के बाद बहुत ही ज़्यादा क्लासी लुक देगी। मैं ट्राई ऑन पार्ट भी ऐड कर दूंगी और मैं कुछ पिक्चर्स भी ऐड कर दूंगी उसमें। और इसका जो बॉर्डर का काम है ना वो बहुत फिनिश्ड काम है, इसमें पूरा भर भर के हमें embroidery करके दी गई है, कहीं से भी ये कुर्ती फ्रंट साइड से खाली नहीं है। और जैसा हमें स्लीव्स की जो लेंथ है वो हमारी थ्री फोर्थ स्लीव्स है, जो आपकी एल्बो से थोड़ा सा नीचे आएगी, और जो हमें स्लीव्स के एंड में काम करके दिया गया है ना, वही सेम काम हमें बॉटम में करके दिया गया है। और इस कुर्ती का एक नेगेटिव पॉइंट मुझे ये लगा कि इसमें बैक साइड से ना ये बिल्कुल खाली है। मैंने इतने सारे वीडियोस देखे थे यूट्यूब में और किसी भी वीडियो में उन्होंने मुझे ये नहीं बताया, किसी यूट्यूबर ने मुझे ये नहीं ये नहीं शो किया था कि ये बैक साइड से प्लेन कुर्ती है। तो इस मुझे लगा कि जब मैं इसका ऑर्डर प्लेस करी थी कि इसमें मुझे फ्रंट एंड बैक दोनों साइड से embroidery करके दी जाएगी, लेकिन जब मुझे ये रिसीव हुआ ना तो इस चीज़ ने मुझे थोड़ा डिसअपॉइंट किया, ये मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा, क्योंकि इसका जो मेन इसका जो काम है ना, यही इसकी तो खूबसूरती थी, यही इसकी ब्यूटी थी। और समर्स में हम थोड़ा थिन Fabric पहनना पसंद करते हैं, तो अब इसके ऊपर से हमें इनर लाइनिंग पहननी पड़ेगी, ये कंपलसरी हो जाएगा बहुत ज़्यादा। ये थोड़ा सी थ्रू है तो वो थोड़ा सा बहुत ज़्यादा गर्मी लगने लगती है हमें उन कपड़ों में। तो अगर ये चीज़ बैक में भी हमें करके दी गई होती ना तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता। और बैक पार्ट इसमें अटैच किया गया है अलग लाइनिंग, वहाँ पे हमें जोड़ मालूम चलता है इसमें। लेकिन फिर भी Design इसका इतना खूबसूरत था ना कि मैंने रख लिया Design की वजह से, पर्टिकुलर कलर की वजह से। लेकिन अगर इसमें हमें दोनों साइड embroidery होती तो ये फाइव आउट ऑफ फाइव होता। अब आते हैं इस कुर्ती के मेन पंच में, जो इसका palazo set है। इसका palazo का कपड़ा ना इतना खूबसूरत कॉटन मटेरियल है, बहुत ज़्यादा फाइन मटेरियल है। इसका palazo का कपड़ा, इसके palazo के क्वालिटी की वजह से मैंने इसको रख लिया, क्योंकि पाँच सौ रुपये में ये मुझे पड़ा था, क्योंकि हंड्रेड रुपीज़ मुझे फ़र्स्ट परचेज़ पे ऑफ़ मिल गया था। तो मार्केट में आपको चार सौ रुपये की कुर्ती नहीं मिलेगी और मुझे फाइव हंड्रेड के अंडर में कुर्ती palazo set मिल गया था, जो बहुत अच्छी बात है, Affordable है ये। और इसका जो कपड़ा है ना, ये इतना ज़्यादा मलमल कॉटन जैसा होता है ना, मलमल कॉटन वाला जो कपड़ा होता है बिल्कुल वैसा ही कपड़ा। इसके Fabric की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। It comes with elasticated waist, तो जो सेमी इलास्टिक नहीं है, सेमी इलास्टिक प्लाजोज मुझे बिल्कुल पसंद नहीं होते क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। तो इसकी ये चीज़ मुझे, ये भी चीज़ मुझे प्लस पॉइंट लगी कि ये फुली इलास्टिकेटेड है और इसमें पूरे ही प्लाजो में ना हमें वही Design, वही embroidery मिलती है जो पूरे कुर्ते में मिलती है, जो इसको बहुत ज़्यादा फाइन लुक प्रोवाइड करती है। तो ट्राई पार्ट में आपको क्लियर हो पाया होगा कि ये पहनने के बाद कितना ज़्यादा क्लासी इफेक्ट देता है। तो अगर आप ऑफिस गोइंग कर लो, अगर आप कॉलेज में पढ़ाते हो या पढ़ते हो तो आप ये बिल्कुल ले सकते हो और बहुत ही फ़ाइन एलिगेंस ऐड करने वाला है आपकी पर्सनैलिटी में। इसमें हमें तीन बटन प्रोवाइड कराई जाती हैं। बटन ओपनेबल नहीं है, शो पीस के लिए इसे स्टिक किया, स्टिच किया गया है, स्टिक नहीं, जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। और इसके palazo का मटेरियल की बात करूँ ना तो palazo का मटेरियल टेन आउट ऑफ टेन है। इवन मैं ये कहूँ तो इलेवन आउट ऑफ टेन है। बहुत ही अच्छा मटेरियल है, प्योर कॉटन मटेरियल है। स्किन में आपको बिल्कुल भी चुभने नहीं वाला। और इसका जो कलर है वो प्योर वाइट है, अभी जैसे मिल्की वाइट होता है ना, बिल्कुल वैसा कलर। तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मटेरियल है। आप अगर इसे लेना चाहते हो तो आंख बंद करके ले लो। लेकिन इसमें एक ही नेगेटिव पॉइंट मुझे लगा कि इसमें बैक साइड में embroidery नहीं है, वो प्लेन है। एटलीस्ट हमें शो करना चाहिए था वो चीज़, तो वो किसी ने भी शो नहीं किया था, आपको लेने के बाद मालूम चलेगा। इसलिए मैंने सोचा आपके साथ ये चीज़ें शेयर करनी चाहिए। और हमें जैसा कुर्ती के बॉटम में Design मिलता है वैसा सेम हमें embroidery palazo के एंड में भी करके दी गई है। palazo के Design I guess थोड़ा चेंज है, जो मैंने कैटलॉग में देखा था ना वहाँ पे अलग palazo की Design थी, लेकिन फिर भी ये जो palazo मुझे रिसीव हुआ है ना, ये बहुत सारी कुर्तियों के साथ जाएगा। मैंने अपनी वाइट chikankari kurti के साथ भी इसे ही पेयर अप किया था और ये परफेक्टली उसके साथ चला गया था। और हाइट की अगर मैं बात करूँ तो अगर आपकी हाइट फाइव सेवन तक है ना तो ये बहुत आसानी से आपको आ जाएगा। और अगर उससे कम है तो आप मेरी तरह ऑल्टर करवा सकते हो, क्योंकि मैंने इस कुर्ती को थोड़ा सा ऑल्टर करवाया है। ये मुझे थोड़ा ज़्यादा लंबी आ रही थी तो वो पहनने के बाद ऐसा लुक नहीं दे रही थी, ऐसा लग रहा था मैंने किसी और की कुर्ती पहन ली है, तो वो मुझे अच्छी नहीं लग रही थी। तो इसका मटेरियल बहुत सॉफ्ट है, इसकी Design बहुत रिच है। इसमें पूरी ही कुर्ते palazo में embroidery करके दी गई है। embroidery की क्वालिटी बहुत फ़ाइन है, कहीं से भी धागे नहीं निकल रहे हैं, कहीं से भी इसमें मटेरियल की जो क्वालिटी है ना वो जैसा खिंचा खिंचा कपड़ा होता है वो बिल्कुल नहीं है। मटेरियल प्योर कॉटन है। सिर्फ एक ही नेगेटिव पॉइंट मुझे लगा कि इसमें बैक साइड में अगर embroidery होती तो वो ज़्यादा अच्छी लगती, पर फिर भी अगर आप लेना चाहते हो तो 500 में बिल्कुल भी बुरी डील नहीं है, क्योंकि आपको मार्केट में ना इस प्राइस पॉइंट पे कुर्ती भी नहीं मिलती, तो हमें कुर्ता palazo set मिल रहा है तो ये कमेंडेबल है। अब ये जो नेक्स्ट सूट मैंने ख़रीदा के साथ मेरे बहुत सारे अरमान थे और वो अरमान मैं आगे दिखाऊंगी आपको कि वो कैसे पानी फिर गया उस अरमान में। तो सबसे पहले मैं आपको इसका स्नैपशॉट ऐड करती हूँ, क्योंकि मेन इसकी जो ब्यूटी है ना ये इसका Design है। तो ये एक सूट सेट ऑर्डर किया था मैंने, जिसमें हॉल्टर नेक का बहुत ही प्यारा खूबसूरत सा कुर्ता था, स्ट्रेट पैंट था और बनारसी दुपट्टा था, जो मैंने अपनी फ्रेंड की शादी में पहनने के लिए परचेज़ किया था। और एक्सपेक्टेड जो डिलीवरी डेट थी ना, वो मेरे फ्रेंड की शादी के दो दिन पहले की थी। और जब ये मुझे रिसीव हुआ ना, मुझे इतना गुस्सा आया, जिस सेलर ने भी मुझे ये सेंड किया था, इसकी जो क्वालिटी है तो वो तो बहुत अच्छी है, प्योर कॉटन मटेरियल है। क्वालिटी में अगर देखा जाए तो क्वालिटी टेन आउट ऑफ़ टेन है, लेकिन जो इसका मेन पंच था वो उसका नेक डिज़ाइनिंग थी। इस सूट को मैंने सिर्फ इसके नेक पैटर्न की वजह से परचेज़ किया था, क्योंकि वही उसकी मेन ब्यूटी थी। वो ग्लैमरस होने के साथ साथ ट्रेडिशनल जो उसमें टच था सूट के साथ, वो मुझे बहुत अच्छा लगा था, एकदम क्लासी लुक देने वाला था। लेकिन ये हमें क्या प्रोवाइड कर दिया गया था, सिर्फ एक स्लीवलेस कुर्ता रिसीव हुआ है राउंड नेक के साथ, और जिसका मटेरियल जो है बेसिकली एक टर्टल नेक कुर्ता है, जिसमें और कोई भी हमें डिज़ाइन नहीं प्रोवाइड की गई है। और इसमें हमें नेक जो नेक लाइनिंग है वहाँ पे एक गोल्डन कलर की लेस लगा के दी गई है। नो डाउट लेस की क्वालिटी अच्छी है, लेकिन जो इसका मेन पंच था ना, वो उस कुर्ते का डिज़ाइन ही था। मटेरियल की Fabric की अगर मैं बात करूँ तो प्योर कॉटन मटेरियल मुझे रिसीव हुआ है, लेकिन उस कॉटन को लेके आप क्या करोगे जो आपको लुक ही नहीं देगा। और साइड में भी हमें लेस अटैच करके दी गई है, कुर्ते की लेंथ अच्छी है, लेकिन इसमें इनर लाइनिंग भी हमें प्रोवाइड करके दी गई है, जिसका जो मटेरियल है वो कॉटन मटेरियल है। पर मुझे इतना गुस्सा आया ना, क्योंकि इसने मेरा पूरा फंक्शन ख़राब कर दिया। मैं टोटली इस प्रोडक्ट के ऊपर रिलाई कर रही थी अपने फ्रेंड की शादी में कि मैं इसे पहन के जाने वाली हूँ। इंगेजमेंट में मैंने वाइट कलर वाली कुर्ती ऑलरेडी पहन ली थी और मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था कि अब मैं इसमें आगे क्या पहनूँ। और जब अपने फ्रेंड की शादी में पहनने के लिए मैंने बाकी सारी चीज़ें सर्च की हैं, गाउन परचेज़ की, लेकिन तब तक इसका रिफ़ंड रिटर्न की जो रिक्वेस्ट थी ना वो जा चुकी थी, उसका टाइम पीरियड जा चुका था सात दिन में, और ये प्रोडक्ट मैं वापस नहीं कर पाई। I don't know अब मैं इसे कैसे यूज़ करूँगी, मैं उसका कुछ करूँगी, लेकिन मुझे ये प्रोडक्ट बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और मेरे सारे के सारे पैसे वेस्ट हो गए। इसलिए मैं इसका कोड आपको नहीं दूंगी। नाइन हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ का ये मुझे पड़ा था, लेकिन ये नौ रुपये के लायक नहीं है अगर बात की जाए, क्योंकि इसका जो मेन पंच था ना वो इसका डिज़ाइन था, जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा मुझे। टर्टल नेक अगर मुझे परचेज़ करना होता, ये तो आपका कोई भी नॉर्मल सा जो टेलर होता है ना वो भी स्टिच करके दे देगा। स्लीव्स के पास हमें इसमें गोल्डन कलर की पाइपिंग लगा के दी गई है और पता नहीं इसमें क्या ये अजीब सा जोड़ लगा के दिया गया है, शायद कुर्ते की लेंथ छोटी थी क्या था। और इसके साथ मुझे दुपट्टा भी रिसीव नहीं हुआ है, मैं तो भूल ही जा रही थी, क्योंकि इसमें हमें प्रोडक्ट में वहाँ पे मेंशन था kurta set, जिसमें स्ट्रेट पैंट था, हॉल्टर नेक का कुर्ता था और एक दुपट्टा था। ये जो दुपट्टा है ये मेरा, मैंने जो लोकल मार्केट से परचेज़ किया था, ये मैंने वो दुपट्टा पेयर अप किया है, तो इसमें मुझे सिर्फ कुर्ता और स्ट्रेट पैंट मिला है जो बहुत गंदा है। अब इस पीस की अगर मैं बात करूँ तो इसमें मुझे थोड़ा बहुत कुछ भी अगर अच्छा लगा तो वो सिर्फ इसका स्ट्रेट पैंट है। स्ट्रेट पैंट की क्वालिटी नो डाउट, मैंने जैसा बोला इसका मटेरियल की क्वालिटी बहुत फाइन है, प्योर कॉटन मटेरियल मुझे रिसीव हुआ है, लेकिन ये इतना ज़्यादा फिट है ना, स्किन फिट, क्योंकि जब कॉटन के मटेरियल आप धो देते हो ना तो वो थोड़ा सा श्रिंक हो जाते हैं। तो I guess ये श्रिंक होने के बाद मुझे थोड़ा टाइट आने वाला है, लेकिन स्ट्रेट पैंट की क्वालिटी बहुत अच्छी है। इसमें हमें लेस लगा के दी गई है, लेस की क्वालिटी बहुत अच्छी है, आप देख पा रहे होगे फ्लावर वाली जो लेस होती है ना, इसमें वो लगा के दिया गया है और इसमें साइड कट मिलता है, साइड स्लिट मिलता है हल्का सा, तो वो भी अच्छा लग रहा है। गोल्डन कलर के इसमें एंकल लेंथ में आपको बॉर्डर लगा लेस लगा के दी गई है अलग से। लेकिन इस जो स्ट्रेट पैंट है ना, उसमें आपको इनर लाइनिंग नहीं मिलती, तो ये थोड़ा सा सी थ्रू है मटेरियल। अगर जब आप इसे वॉश करोगे या श्रिंक हो जाएगा ये, तो आई थिंक बॉटम वियर जो होते हैं ना कॉटन के मटेरियल मटेरियल में एटलीस्ट मैं इनर लगवाना प्रेफर करती हूँ, क्योंकि वो बिल्कुल भी वैसा लुक नहीं देता, बहुत पतला पतला सा, और फिर आप अनकम्फर्टेबल हो जाते हो। तो जैसा मैंने ये इमेज में देखा था, इसने इसमें बिल्कुल भी वैसा मुझे कुछ भी रिसीव नहीं हुआ है। और इसकी क्वालिटी क्वालिटी वाइज अच्छा है, मटेरियल की क्वालिटी वाइज, पर Design का क्या क्या करूँ मैं, क्योंकि इसका जो मे इसकी मेन ब्यूटी तो इसका कुर्ता थी। इसका जो हॉल्टर नेक मैंने ऑर्डर किया था, ये हॉल्टर नेक कहीं से भी रिसीव नहीं हुआ है, तो इसे प्लीज़ मत लेना, ऐसी किसी भी झांसे में प्लीज़ आप मत आना। और सबसे पहली बात, सीओडी मत करना, मीश sorry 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 COD ही करना, आपको प्रीपेड नहीं करना है, क्योंकि मैं आपके आ, हर वीडियो में यही कहती हूँ कि क्योंकि जब आपका शेडो फैक्स से कोरियर आता है, वो आपका ऑर्डर गायब कर देंगे और आपका फेक साइन बना के दे देते हैं कि आपका ऑर्डर डिलीवर हो चुका है और आपके पास कोई प्रूफ नहीं होता। एटलीस्ट जब आप सीओडी नहीं करते हो ना, तो आपके पास एक प्रूफ होता है रिफ़ंड लेने के लिए। अब अगर मैं बात करूँ अपने नेक्स्ट परचेज़ की, अब बारी आती है मेरे नेक्स्ट kurta palazo set की। तो ये मैंने एक बहुत ही खूबसूरत बादामी कलर जो होता है ना, बेज, जो थोड़ा सा बेज कलर, ये बिल्कुल वैसा kurta set है जिसका स्नैपशॉट मैं ऐड कर दूंगी। और जिसमें हमें इसका जो मेन पैटर्न मुझे अच्छा लगा था, इसके जो कुर्ते की स्लीव्स का पैटर्न था ना, बेल स्लीव, वो मुझे मुझे बिल्कुल वैसी ही रिसीव हुई है। इस पूरे हॉल में मुझे सिर्फ वो हॉल्टर नेक वाले कुर्ता अच्छा रिसीव नहीं हुआ था और जिसे मैं रिफ़ंड नहीं कर पाई थी, रिटर्न नहीं कर पाई थी। पर ये जो पैटर्न है ना, ये बहुत ही खूबसूरत है। तो बेज कलर का ये कुर्ता है प्लेन, जिसमें हमें चुनरी प्रिंट से प्रिंट बना के दी, दी गई है और सामने जो हमें आ, काम मिलता है ना फ्रंट में, वो मिरर वर्क मिलता है, जो रियल मिरर नहीं है, फॉइल वर्क है। और इसमें छोटे छोटे हमें सीक्वेंस भी अटैच करके दिए गए हैं, जो बहुत ही इसको खूबसूरत लुक प्रोवाइड करता है, फेस्टिव लुक प्रोवाइड करता है। तो अगर आप इसे नवरात्रि में पहनने की सोच रहे हो तो आप बिल्कुल ले सकते हो, नवरात्रि में भी बहुत टाइम है। या फिर ये कॉलेज के हिसाब से, ऑफिस के हिसाब से बहुत ही subtle plus simple yet elegant dress material है, ड्रेस है। तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे। इस कुर्ते की लेंथ ए लाइन कुर्ता है ये। हालांकि जब वहाँ पे मैंने कैटलॉग में देखा था ना, तो इसमें थोड़ा सा Design डिफरेंट मुझे रिसीव हुई है। उसमें छोटे छोटे से प्रिंट्स बने हुए थे, लेकिन इसमें ये गोल और ये चक्री टाइप प्रिंट बने हुए। लेकिन मैं ऑनलाइन शॉपिंग बहुत करती हूँ, तो मुझे मैंने अपना माइंडसेट बना के रखा था कि उन्नीस बीस कुछ होता ही है उसमें। इसमें वो चीज़ हुई भी है, प्रिंट चेंज रिसीव हुई है, लेकिन मुझे जो प्रिंट रिसीव हुई मुझे बहुत अच्छी लगी। मटेरियल की क्वालिटी बहुत अच्छी है। इसका जो मटेरियल है ना, वो सॉफ्ट रेयॉन है और जो मटे क्वालिटी है वो थिक है थोड़ा सा, ऐसा नहीं है कि वो पतला वाला रेयॉन है जो एक वॉश में खिंच जाएगा। तो पहनने के बाद ये बहुत अच्छा लगता है। इसकी में जो स्लीव्स हमें प्रोवाइड की गई हैं वो बेल स्लीव प्रोवाइड की गई है और डिजिटल प्रिंटिंग इसमें की गई है। फ्रंट साइड में फॉयल मिरर का काम है, लेकिन बैक साइड में कोई भी काम इसमें नहीं है फॉयल मिरर का, लेकिन जिसमें जो प्रिंट्स बनाई गई है ना वो बहुत अच्छी हैं। तो अंडर 500 के अकॉर्डिंग ये पीस मुझे बहुत अच्छा लगा, वर्थ द प्राइस है और वर्थ द मनी है, बिल्कुल भी मेरा मनी वेस्ट नहीं हुआ। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी। कुर्ते की अगर मैं लेंथ की बात करूँ तो अगर आप फाइव सेवन तक हो तो ये आपके बिलो नी लेंथ आएगा, लेकिन अगर उससे ज़्यादा हो तो थोड़ा लंबा पड़ेगा, और सॉरी उससे अगर आप छोटे हो तो आपको लंबा पड़ेगा और ज़्यादा वाले नहीं पहन पाएंगे। I guess लड़कियों की हाइट आजकल इतनी होती भी नहीं है कि फाइव सेवन से ज़्यादा आपकी हाइट होगी। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा पीस, और मटेरियल जो इसका है ये बहुत सॉफ्ट है। अब अब अगर मैं बात करूँ इसकी, इसका colour combination बहुत ही अच्छा है और बिल्कुल भी फेड कलर मुझे रिसीव नहीं हुआ है, जैसा मैंने देखा था बिल्कुल वैसा ही रिसीव हुआ है। अब अगर मैं बात करूँ इसके प्लाज़ो की, तो ये जो प्लाज़ो है ना, वेबसाइट पे वहाँ पे मुझे शरारा टाइप दिख रहा था, लेकिन ये मुझे जो रिसीव हुआ है ना वो शरारा नहीं है, बेल बॉटम टाइप जो होता है ना हमारा पैंट वैसा है, वाइड लेग प्लाजो है ये, और बॉटम जो फुली इलास्टिकेटेड आता है और कमर में इसमें इलास्टिकेटेड है, कोई भी ड्रॉ स्ट्रिंग इसमें अटैच करके नहीं दी गई है। और इसकी जो प्रिंट है ना ये बहुत खूबसूरत है, बिल्कुल कुर्ते से बिल्कुल हट के प्रिंट इसमें बना के दी गई है। कुर्ते से इसका कलर थोड़ा सा डार्क है और इसमें हमें से छोटे छोटे चुनरी प्रिंट टाइप डिज़ाइन बना के दी गई है हॉरिजॉन्टल, जो बहुत ही खूबसूरत लगती है, जो आपको लंबा दिखाती है। और वैसे भी कुर्ता प्लाजोज़ कितने ज़्यादा उसमें फैशन में इन है ये हम सभी को मालूम है। और ये बहुत ज़्यादा प्लाजो जो होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा गर्मियों में चूड़ीदार मटेरियल पहन नहीं पाते, जीन्स पहन नहीं पाते हैं क्योंकि वो अच्छा नहीं लगता। तो अगर आप इसे लेना चाहते हो तो बिल्कुल वाइज Fabric वाइज बहुत औसम है ये।
क्वालिटी